Hi everyone, नमस्कार सभी को। आज हम one of the most common skin issue discuss करेंगे, that is acne scars. Acne scars क्यों होते हैं और इनको कैसे टैकल किया जाता है। कभी ना कभी टीनेज के टाइम पर या कभी लाइफ में आगे हमें कभी ना कभी एक्ने हुआ है। प्रॉब्लम एक्ने नहीं है, पर एक्ने के बाद जो गड्ढा पड़ जाता है या मार्क्स रह जाते हैं वो बहुत इरिटेट करते हैं और हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन करते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि acne scars को भी टैकल किया जा सकता है? अगर आप टाइमली सही वक्त पे एक्ने हील होते ही acne scars को टैकल करें तो बहुत फास्ट तरीके से माइन्यूट प्रोसीजर से इनको टैकल किया जा सकता है। पर अगर आप उनको छोड़ देंगे, यानी थ्री मंथ्स क्रॉस हो गए, फोर मंथ्स क्रॉस हो गए, तो फिर उनकी हीलिंग प्रॉपर्टी स्टॉप हो जाती है और हमें बिना प्रोसीजर्स के हम उनको टैकल नहीं कर सकते हैं। तो बेसिकली सही टाइम पर जैसे आपके एक्ने हील हो जाते हैं या आपको एक्टिव एक्ने है, उसी वक्त अपने डर्मेट को दिखाएं। तो बेसिकली acne scars होते क्यों हैं? जैसे एक्ने डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के होते हैं तो उनके गड्ढे भी डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के फॉर्म होते हैं। जितना बड़ा एक्ने उतना बड़ा गड्ढा, राइट right? तो बहुत सारे प्रोसीजर्स हैं जो इनको टैकल करने के लिए यूज होते हैं। Because size differ करता है acne scars में, तो सेम टाइप का प्रोसीजर सारे डेप्थ के acne scars के ऊपर वर्क नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि कुछ acne scars की डेप्थ ज़्यादा होती है, कुछ की कम होती है, तो एक ही प्रोसीजर सब पे काम करना थोड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है। तो as a dermat we prefer combination of treatments. तो बेसिकली क्या क्या ट्रीटमेंट करे जा सकते हैं? सबसे बेसिक ट्रीटमेंट जो पुराने टाइम से चला आ रहा है, that is subcision. Basically जितने भी acne scars हैं वो नीचे बैंड से स्किन पे अटैच होते हैं, तो सबसीजन मेथड से हम उन बैंड्स को तोड़ते हैं ताकि स्किन ऊपर उठे एंड डेप्थ की विजिबिलिटी जो एक्ने की होती है वो कम दिखे। C O two laser. C O two laser one of the most common widely soughted treatment है फॉर acne scars. इसके नंबर ऑफ सेशंस रिक्वायर्ड होते हैं एंड इस प्रोसीजर के बाद में सन प्रोटेक्शन वेरी मस्ट होता है। तो इस प्रोसीजर को स्ट्रिक्ट सन प्रोटेक्शन में आपको करना है। M N R F laser, that is micro needling, यानी माइक्रो पोर्स करे क्रिएट करे जाते हैं स्किन के अंदर और उसके through radio frequency energy pass करी जाती है हीलिंग स्टिमुलेट करने के लिए। Simple micro needling procedure combination with P R P भी acne scars के लिए किया जाता है। जो लोग पिगमेंट प्रोन होते हैं, जिसमें लेजर एनर्जी ज्यादा पास नहीं कर सकते, उनमें ये प्रोसीजर किया जाता है। हमारे पास टाइम नहीं है, बहुत फास्ट ट्रैक रिजल्ट हमें चाहिए, तो fillers भी acne scars को ठीक करने के लिए यूज किए जाते हैं। Fat grafting also is sorted for acne scar treatment. अब आपको पता है around six to seven procedures हैं जो acne scars के लिए करे जाते हैं एंड इनके कॉम्बिनेशन से हम मैक्सिमम रिजल्ट लेके आ सकते हैं। तो अगर सिंगल प्रोसीजर सिर्फ थर्टी फोर्टी परसेंट रिजल्ट लेके आएगा, तो अगर हम कॉम्बिनेशन करेंगे एंड स्किन की हीलिंग एबिलिटी स्टिमुलेट करेंगे तो that result can move up to around seventy to eighty percent. तो अगर आपको एक्ने हुए हैं, acne scars हैं या पिगमेंटेशन इश्यू है, तो प्लीज़ अपने नियर बाय डर्मेट को सॉर्ट करें एंड आपका best procedure according to your skin type start करें।